So hey everyone this is Charon तो आज हम बात करने वाले साइबर अटैक्स के बारे में। तो ये पार्ट टू है। तो इससे पहले मैंने जो पार्ट वन बताया, उसमें कुछ अटैक्स बताए और कुछ रह गए थे। तो वीडियो लंबी होने के कारण मैंने इसके दो पार्ट में डिवाइड किया। तो ये पार्ट टू है उसका। तो इसमें हम आगे कुछ अटैक्स कवर करेंगे और लास्ट में हम ये भी देखेंगे उसे हम कैसे प्रिवेंट करें। सो बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा D D O S attack के बारे में। तो नॉर्मली ये अपग्रेडेड वर्जन है डी ओ एस अटैक का। तो असल में इसमें होता क्या है, जो अटैकर रहता है वो कई सारे सिस्टम्स या फिर आप कह सकते सर्वर्स को हैक करता है और फिर वो अटैक करता है एक पर्टिकुलर सर्वर पे। तो मान के चलिए ये कोई ऑर्गेनाइजेशन है और ये कुछ सर्विसेज देती है तो इनका कुछ वेबसाइट और इनके कुछ डोमेन प्लेटफॉर्म होंगे जो कि सर्वर पे स्टोर रहते हैं इनकी डेटा। तो हैकर करता क्या, कई सारे सिस्टम्स हैक करके इस सर्वर पे कई सारे फेक रिक्वेस्ट यानी कि पैकेट्स भेजता है, जिसकी वजह से इतने सारे पैकेट्स एक साथ आने की वजह से ये हमारा सर्वर संभाल नहीं पाता, जिसकी वजह से या तो फिर ये क्रैश हो जाता है या फिर बंद हो जाता है। तो सब, इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल आप सभी ने देखा ही होगा। तो जब भी रिज़ल्ट आता है तो हमेशा स्टार्टिंग में जितने भी बच्चे रिज़ल्ट देखने जाते हैं तो मोस्ट ऑफ the लोगों का रिज़ल्ट यानी कि जो वेब पेज है वो खुलता ही नहीं, क्योंकि उस पर बहुत सारे बच्चे एक साथ ट्रैफिक करते हैं। तो फिर वो एक अटैक यानी कि वो कोई इंटेंशन से नहीं करते, वो सिर्फ अपने मार्क्स देखने के लिए खोलते वेबसाइट, लेकिन अनइंटेंशनली उस पर अटैक हो जाता है।
सो, इसे हम कहेंगे distributed denial of service attack.
तो इसे हाल ही में इसका एक और एग्जांपल देना चाहूँगा। गिटहब गिटहब पे लार्जेस्ट DDoS attack हुआ था फरवरी 2018 में। इस पर कई सारे पैकेट भेजे गए थे, लगभग 1.35 TBPS यानी कि टेराबाइट पर सेकेंड एट वंस। उसकी वजह से गिटहब और बंद हो गया था हालांकि 15-20 मिनट तक। आप सभी जानते हैं गिटहब एक वेल रेपुटेटेड ऑर्गेनाइजेशन है, तो उनके पास प्रिवेंशन होते, उनके पास प्ले बुक होते और इंसिडेंट रिस्पांस उनका कहीं ज़्यादा ही अच्छा होगा। तो इनका जो भी आउटेज टाइम था वो सिर्फ 15 से 20 मिनट का था। तो वो DDoS prevent करने का कुछ आपको पॉइंट्स बता देता हूँ। हमेशा अगर आप मॉनिटर कर रहे हो सिस्टम पे, ट्रैफिक एनालिसिस रखा करो, मेलिशियस ट्रैफिक्स को वो डिटेक्ट कर पाए, ताकि आपको अटैक होने से पहले ही पता चल जाए कि आपके नेटवर्क पे कुछ तो मेलिशियस एक्टिविटी हो रही है जो कि आगे जाके बढ़ सकती है। और जैसा कि मैंने बताया, आपका रिस्पॉन्स प्लान भी काफ़ी रेडी होना चाहिए। अगर आपके ऊपर एक पर्टिकुलर अटैक होता है तो आप उस सिचुएशन में आप क्या डिसीज़न लेते हो? और ऑब्वियसली यूज़ क्लाउड क्योंकि क्लाउड पे अटैक होता है डी तो वो क्लाउड लोड संभाल लेता है, क्योंकि उनका इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है तो वो सिक्योर होते हैं और उनके प्रिवेंशंस हमें लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती हम जिससे सर्विस ले रहे क्लाउड की, वो ध्यान रखेंगे उसका। तो आइए बात करते हैं इनसाइडर थ्रेट्स के बारे में। ये काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल हो सकते हैं आउटर हैकर्स या फिर अटैकर्स से भी, क्योंकि इनके पास ऑलरेडी कंपनी के कुछ क्रूशियल्स डेटा या फिर लॉगिन क्रेडेंशियल होते हैं। ये होते कौन है? ये उसी कंपनी के एम्प्लॉय होते हैं या फिर वेंडर्स हो सकते हैं जो कि सर्विसेज देते हैं उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के लिए। तो कुछ रीज़न से ये ऑर्गेनाइजेशन के जो भी उनके पास ट्रस्ट या फिर क्रेडेंशियल है उसका मिसयूज़ करके कंपनी को हार्म कर देते हैं। या फिर कई बार हैकर्स भी इनका यूज़ करते हैं क्योंकि इनके पास ऑलरेडी ट्रस्ट है ऑर्गेनाइजेशन का तो पहले वो इन पे अटैक करते हैं और इनके ज़रिए या फिर इनके सिस्टम के ज़रिए ऑर्गेनाइजेशन पे अटैक कर देते हैं। तो आप कह सकते हैं इसमें कोई थर्ड पार्टी इन्वॉल्व नहीं होता, कंपनी का ही स्टेक होल्डर इन्वॉल्व रहता है इसमें। अब बात करते हैं क्रिप्टो जैकिंग के बारे में। तो ये क्या होता है, नाम से ही पता चल रहा है कुछ तो बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड है। तो असल में अनइंटेंशनली या फिर इंटेंशनली आप कुछ भी डाउनलोड करते हो, कई लोग फ्री रिसोर्सेज के चक्कर में बहुत सारी चीज़ें डाउनलोड कर देते हैं जिनके बैकग्राउंड सोर्स में कुछ मलिशियस एक्टिविटी होती है। तो इसमें होता क्या है, आपके सिस्टम पे एक फ़ाइल डाउनलोड करवाया जाता है या फिर वो सोशल इंजीनियरिंग हो गई या फिर कोई भी अटैक से द्वारा, तो फिर आप फ्री के चक्कर में आप उसे डाउनलोड कर लोगे, आपको लगता है ये फ्री है लेकिन बैकग्राउंड में उन्हें भी फ़ायदा होना चाहिए, तो वो क्या करते हैं, इसमें कुछ ऐसा कोड लिखते हैं, जब भी आपका सिस्टम ऑन रहेगा तब ये आपके सिस्टम का हार्डवेयर का यूज़ करके ये क्रिप्टो माइनिंग करते हैं। जी हाँ, आपको पता होगा ये क्रिप्टो करेंसी सिस्टम माइनिंग के वजह से ही आता है, तो आपको तो पता ही होगा ये क्रिप्टो करेंसी माइनिंग से ही मिलता है, जो कि बहुत पावरफुल सिस्टम्स लगते तो ये करते क्या है, ऐसे कई सारे सिस्टम्स हैक कर लेते और आपका कंप्यूटर आपको पता भी नहीं होगा आपकी सिस्टम का यूज़ हो रहा है, आपके इंटरनेट का यूज़ हो रहा है। तो खैर ये सारे अटैक्स आप अभी आपको एक नॉर्मल चीज़ लग रही होगी, लेकिन जब आप ऑर्गेनाइजेशन प्रोफेशनली काम करोगे तब ये छोटी छोटी चीज़ें आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी और आपको प्रिवेंट करना पड़ेगा, क्योंकि आपकी एक मिस्टेक से आप खुद तो जाओगे और पूरी ऑर्गेनाइजेशन भी आपकी वजह से डूब जाएगी। तो अब बात कर लेते हैं ज़ीरो डे एक्सप्लॉइट्स क्या होते हैं। तो ये नॉर्मली क्या होता है, एक वल्नरेबिलिटी अटैक हो जाता है। तो अगर कोई सिस्टम में खामियाँ हैं वो हमारे इंजीनियर से ढूँढने से पहले हमारे हैकर्स को पता लग जाए तो फिर ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। और तो नॉर्मली ज़ीरो डे अटैक उसे ही कहते हैं, वो किसी वल्नरेबिलिटी को टारगेट कर लेती है जो कि उस ऑर्गेनाइजेशन को भी पता नहीं होता कि वल्नरेबिलिटी किस वजह से, तो इसे कैसे पैच करे। सो इसे ही हम ज़ीरो डे एक्सप्लॉइट कहते हैं।
तो अब बात कर लेते हैं हम वाटरिंग होल अटैक के बारे में। तो इसे ध्यान से सुनना हो। तो नॉर्मली एक एम्प्लॉय क्या करता है, उसे कॉफ़ी के लिए एक वेबसाइट यानी कि एक शॉप पता है, तो वो हर रोज़ उस वेबसाइट पे जाता है और मेन्यू वगैरह जो भी वो उस वेबसाइट को सर्व करता है। और हमारा अटैकर इंफॉर्मेशन गैदर करके ये इंफॉर्मेशन निकाल लेता है कि वो कौन से वेबसाइट या फिर कौन सी वेबसाइट पे डेली विजिट करता है। तो फिर हमारा अटैकर क्या करेगा, या तो फिर या तो फिर उस वेबसाइट को मलिशियस यानी कि इन्फेक्ट करेगा, उस वेबसाइट में ऑलरेडी वायरसेस मलिशियस जो भी एक्टिविटी वो करेगा, ताकि जब भी एम्प्लॉय उस वेबसाइट को एक्सेस करे, अब यहाँ पे एम्प्लॉय खुद उस चीज़ को एक्सेस कर रहा है जो कि हैकर ने मैनिपुलेट किया है, तो उसकी वजह से वो जो भी मलिशियस या फिर वायरसेस वॉर्म जो भी है वो एम्प्लॉय के सिस्टम में चला जाता है और उसके वजह से उसका सिस्टम हैक हो जाता है। तो आप कह सकते हैं ये एक specific type of phishing attack भी होता है, सिर्फ फिशिंग नहीं, ये एक specific type of phishing attack. तो आइए हम कुछ प्रिवेंशंस के बारे में बात कर लेते हैं। मैं चाहता हूँ कि आप इसे नोट डाउन कर लो, क्योंकि याद रखना अभी तो आपको याद हो जाएगा लेकिन कुछ दिन बाद आपको याद नहीं होगा। So I will request you for note down this points. तो मैं पहले बताना चाहूँगा, आप अपने सिस्टम्स को रेगुलरली अपडेट करो और पासवर्ड स्ट्रॉन्ग रखो, जिससे आपके सिस्टम के सिक्योरिटी पैचेस भी कंप्लीट रहेंगे और आपके पासवर्ड स्ट्रॉन्ग होने की वजह से वो कुछ पासवर्ड्स अटैक भी नहीं कर पाएगा। और सेकंड में कहना चाहूँगा, आपके सॉफ्टवेयर्स को भी अपडेट किया करो और एंटीवायरसेस और एंटी मालवेयर प्रोटेक्शन सॉफ्टवेयर भी यूज़ किया करो, जिससे वो थ्रेट्स या फिर हार्मफुल चीज़ों को प्रिवेंट करेगा। और आप अपने सिर्फ सिस्टम को ही नहीं, आप अपने नेटवर्क को भी सिक्योर किया करो। फायरवॉल यूज़ इम्प्लीमेंट कर दो नेटवर्क में, जो कि आपके पूरे नेटवर्क को सिक्योर रखेगा। और be aware about phishing scam और दूसरों को भी बताते रहो जो भी अटैक्स चल रहे प्रेजेंटली। और आप कोई भी ऐसे वेबसाइट्स वगैरह विजिट करते हो तो आप वीपीएन यूज़ किया करो, उसकी वजह से आपके डेटा ट्रैवलिंग में इंक्रिप्शन बढ़ जाता है, टनलिंग हो जाता है। और आपके जो भी डेटा है उसे बैकअप या फिर इंक्रिप्ट इंक्रिप्ट करके रखा करो, ताकि आपके ऊपर ख़ास करके रैंसम अटैक ना हो पाए। और अपने एम्प्लॉय को ट्रेन किया करो और मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन भी यूज़ किया करो। और ख़ास करके पब्लिक वाईफाई तो यूज़ ही मत करो, मैं तो कहूँगा। और यूज़ भी कर रहे हो तो फुल सिक्योरिटी मेंटेन किया करो, वीपीएन यूज़ किया करो पब्लिक वाईफाई यूज़ करने से पहले। और ऐसा मत समझो कि आपका सिर्फ लैपटॉप सिस्टम या फिर सर्वर ही हैक हो सकते हैं, आपके मोबाइल डिवाइसेस से भी अटैक हो सकते हैं। तो आप मोबाइल अटैक्स के बारे में भी या फिर उनके जो भी थ्रेट्स हैं उनसे भी अवेयर रहा करो। सो I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। So let me know in the comment, और मुझे सही में मोटिवेशन मिलता है, आप डेली एक्टिव हो, मेरी वीडियोस देख रहे हो। So thank you for watching और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।